हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है तो आप सभी को पता होगा कि पिछले कई दिनों से जो है हमने चैनल पर कोई वीडियो पोस्ट नहीं किया है। तो उसका क्या रीज़न था मैं आपको बताता हूँ। जैसे आप सभी को पता है कि हमने पानी दिया था दिसंबर में, सेटिंग जो है बहुत कम थी। तो मैंने जो ट्रीटमेंट किया है वो पूरा का पूरा जो है सही ट्रीटमेंट मैंने किया है, क्योंकि मैं पिछले पाँच छः सालों से यही ट्रीटमेंट करते आ रहा हूँ और काफ़ी अच्छी जो है फसल मुझे हर साल मिलती है। पर हमारे सब्सक्राइबर को कैसे पता चलेगा कि हमने जो ट्रीटमेंट की वो सही है या नहीं? उन्हें चाहिए कि रिज़ल्ट दिखना चाहिए बगीचे में, जैसे कि सेटिंग अच्छी होनी चाहिए, फल अच्छे तरीके के होने चाहिए। पर हुआ क्या कि इस साल सेटिंग कम थी, तो मुझे लगा पहली बात तो हम किसी को रिकमेंड नहीं करते कि हम जो भी स्प्रे या कुछ करते हैं तो आप भी वैसा ही कीजिए। हम बस एजुकेशनल पर्पज़ के लिए वीडियो बनाते हैं कि जैसे कि सबको दिखाने के लिए कि किस तरीके से जो है हम बगीचे में काम करते हैं, किस तरीके के स्प्रे वगैरह लेते हैं उसके लिए। पर जो भी हमसे कुछ सीखना चाहते हैं तो उन्हें पता कैसे चलेगा कि हमारा ट्रीटमेंट सही है या गलत है, तो उन्हें दिखने चाहिए रिज़ल्ट, पेड़ों पर अच्छे फल वगैरह लगे होने चाहिए। पर सेटिंग जो थी बहुत कम थी, तो मैं खुद इस चीज़ से निराश था, क्योंकि जब से मैं अनार की किसानी कर रहा हूँ लगभग पाँच छः साल हो चुके हैं। तो पाँच छः सालों में मेरे साथ भी पहली बार हुआ है कि बगीचे में जो है सेटिंग कम थी, काफ़ी कम थी। लगभग पहले तीस पैंतीस चालीस तक ही फल जो है पेड़ों पर सेटिंग हुए हैं, कुछ पर उससे भी कम हुए थे। तो मैं निराश, लोगों को दिखाने के लिए कुछ ज़्यादा फल नहीं थे पेड़ों के ऊपर, और लोग भी कहते कि भाई आपके बगीचे में भी ज़्यादा फल वगैरह नहीं है और आप जो है दिखा रहे हो कि किस तरीके से हम काम करते हैं। तो इसलिए मुझे लगा कि हमें सीरीज़ बंद करनी तो हमने सीरीज़ बनाना बंद कर दिया। फिर उसके बाद मैंने जिनके पास भी अनार के बगीचे हैं, मेरे कई दोस्त हैं उनके पास है, मेरे रिश्तेदार है कोई कुछ उनके पास भी है, तो मैंने उनसे कांटेक्ट किया, उनसे बातचीत की कि बगीचे के हाल वगैरह जो है पूछे। तो उनका कहना था कि दिसंबर में जितने भी लोगों ने बगीचे में पानी दिया है उनके साथ जो है वही प्रॉब्लम हो रही है। एक तो कलियाँ निकल नहीं रही थी ज़्यादा, और अगर निकली भी तो नर कलियाँ ज़्यादा निकल रही, मादा कलियाँ जो है बहुत कम निकल रही थी। उसके बाद हमारे इसमें मादा कलियाँ आपको तो पता ही बहुत बढ़िया तरीके से निकली थी, पर मधुमक्खियाँ नहीं आई थी, इसलिए पहला फ्लैश जो है उसमें काफ़ी सारी ड्रॉपिंग हुई थी और बहुत कम सेटिंग जो है तब हुई थी। जब मैंने देखा कि हर जगह पर जो है प्रॉब्लम हो रही है, और आप में से भी कई लोगों ने अगर पानी दिया होगा बगीचे में दिसंबर के महीने में, आपके साथ भी अगर होता होगा तो आपको भी पता होगा कि नहीं ऐसी प्रॉब्लम जो है आती है। तो हमें लगा कि ये प्रॉब्लम सिर्फ मेरे साथ नहीं है, बाकी सभी किसानों के साथ भी हो रही है, तो हमें सीरीज जो है कंटिन्यू करनी चाहिए, क्योंकि लोगों को वैसे भी पता चल जाएगा कि प्रॉब्लम मेरे साथ नहीं बाकी सभी के साथ है, तो ट्रीटमेंट गलत वगैरह हो ही नहीं सकता। इस तरीके से सबको समझ में आ जाएगा। तो इसलिए हमें लगता है कि सीरीज़ जो है फिर से स्टार्ट करनी। और अभी जो है अब दूसरा फ्लैश आ चुका है तो इस फ्लैश पे जो है बहुत बढ़िया जो है सेटिंग हो रही है पेड़ों पर। मैं आपको दिखाऊँगा किस तरीके से हो रही है। इसीलिए हमने जो है काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं बनाया था। अगर आपके बगीचे में पहले फ्लैश में बहुत कम सेटिंग हुई है तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा फ्लैश भी आता है। फ्लैश मैं किसे कह रहा हूँ कि क्या होता है कि बगीचे में पानी दिया है तो क्या होता है कि बगीचे में कलियाँ निकलनी स्टार्ट हो जाती है। तो एक बार कली तो एक बार पेड़ों पर बहुत बढ़िया कलियाँ निकलने लगती है, फ्लावरिंग होती है। तो उसके बाद क्या होता है, अगर उसमें जो है फल सेट नहीं हुए तो वो कलियाँ जो है तो वो कलियाँ जो है ड्रॉप हो जाती है पूरी। और उसके बाद कुछ दिनों के बाद जो है फिर से नई कलियाँ निकलने लगती है। तो पेड़ों पर कलियाँ निकलती है ज़्यादा मात्रा में तो हम इसे फ्लैश कहते हैं। तो इस तरीके से दो तीन फ्लैश आते हैं। अगर पहले फ्लैश में सेटिंग नहीं हुई अगर उसमें कम है तो दूसरे फ्लैश में भी सेटिंग होगी। कहेगी थोड़ी थोड़ी करके जब तक पेड़ों पर अच्छी तरीके से फल जो है ना लग जाए तो ज़्यादा टेंशन की वाली बात नहीं होती। पर इसके इसके कुछ आ, मतलब वैसे नुकसान तो नहीं है, पर इससे क्या होता है हमें एक दो स्प्रे ज़्यादा लेने पड़ते। जो है कुछ फल थोड़े बड़े हैं तो उन्हें जो है थ्रिप्स वगैरह का जो है अब ख़तरा नहीं है। और कुछ कलियाँ जो है अभी फ्लावरिंग स्टेज में है तो उन्हें क्या करना पड़ता है, हमें थ्रिप्स के लिए स्प्रे लेने पड़ते हैं। तो एक ही समय में अब जब आपके बगीचे में पूरी सेटिंग नहीं होती तब यही होता है कि आपको एक दो स्प्रे जो है वो ज़्यादा लेने पड़ते हैं, जैसे कि थ्रिप्स वगैरह के। बाकी कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं। जो है ऐसा पहली बार हुआ है कि बगीचे में सेटिंग जो है दो फ्लैश में हुई है, एक ही फ्लैश में नहीं हुई। तो मुझे इससे एक बात तो पता चल गई है कि ज़रूरी नहीं कि अगर आपने पिछले साल बहुत बढ़िया फसल ली है तो इस तो इस साल भी बहुत बढ़िया फसल होगी। अगर पिछले साल हमने ज़्यादा ली थी तो हो सकता है इस साल थोड़ी बहुत कम भी हो सकती है, या फिर इस साल ज़्यादा भी हो सकती है पिछले साल के मुकाबले, या फिर कम भी हो सकती है। तो हम हम बस तो हमें बस अपनी ट्रीटमेंट वगैरह करनी चाहिए प्रॉपर जो हम करते हैं, उसमें जो है हमें कोई कमी नहीं छोड़नी है, वो तो हमें करते रहना है। फिर कलियाँ ड्रॉप होने के कुछ रीज़न है, जैसे कि मौसम बहुत ख़राब था उस समय में, फिर पॉलिनेशन नहीं हुआ क्योंकि मधुमक्खियाँ क्योंकि मधुमक्खियाँ जो है आ नहीं रही थी। उसके बाद जो सूखा कोहरा होता है वो भी बहुत आ रहा था उस समय में। तब इस सिचुएशन में तो इस सिचुएशन में क्या होता है कि कलियाँ जो है वो ड्रॉप होने लगती है ऑटोमेटिकली, और हमारे साथ भी कुछ वैसे ही हुआ, तो इसीलिए जो है ड्रॉपिंग अच्छी खासी हुई थी। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर जब हमने पानी दिया था, अगर सब सेटिंग हो चुकी होती तो हमारे फल जो है कुछ इस तरीके के दिखाई देते, मतलब इतने बड़े जो है फल हो जाते अभी तक। सेटिंग वगैरह का प्रॉब्लम हो चुका है, मेरे ही नहीं काफ़ी लोगों के साथ जो है एक्चुअल में यही प्रॉब्लम हो चुका है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर पहले फल की सेटिंग हो चुकी होती तो इस तरीके के फल होते, पर ज़्यादा टेंशन की बात नहीं, जैसे मैंने आपको बताया। अब आप देख सकते हैं कि नई सेटिंग भी कितनी बढ़िया तरीके से हो रही है। ये देखिए, ये कलिया है, ये नई कलिया है पूरी, ये देख सकते हैं आप, नई सेटिंग हो रही है अभी।
ये आप देख सकते हैं, ये देखिए। अब जो है अब सेटिंग होने लगी है, आप इस पेड़ पर भी देख सकते हैं कितनी बढ़िया। इसमें थोड़ी बहुत जो है थ्रिप्स आया था, उस समय में हमने ज़्यादा स्प्रे नहीं किया था, क्योंकि हम चाहते थे कि मधुमक्खियाँ बगीचे पर आई, तब हमने ज़्यादा स्प्रे नहीं किया था। तो कुछ इसी तरीके की जो है अब सेटिंग दिखाई देने लगी है।